हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लाई हूँ बंगाली स्टाइल से बनने वाली सरसों के मसालों से बनने वाली भाप वाली इलिस फ़िश। इसको hilsa fish भी बोलते हैं, जो खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। तो चलिए इसके लिए मसाला तैयार करते हैं। यहाँ पे मैंने तेज़पत्ता ले लिया है, 9 से 10 लाल मिर्ची सूखी हुई, सरसों दाना 3 बड़े चम्मच और लहसुन लिया है 20 से 25। सभी को पीस लेंगे। और यहाँ पे मैंने इलिस फ़िश या hilsa fish को साफ़ कर लिया है अच्छे से और जो पेस्ट जो मैंने बनाया है मसालों का वो डाल रही हूँ और इसमें 3 बड़े चम्मच पानी का भी यूज कर रही हूँ। फिर यहाँ पे लूँगी जूस लेमन का आधा, आप एक नींबू का रस भी ले सकते हैं। फिर यहाँ पे मैंने हल्दी लिया है आधा चम्मच और फिर यहीं पे लेंगे हम जीरा पाउडर और काली मिर्च पाउडर 3 चम्मच लेंगे। और फिर यहीं पे डालेंगे हम धनिया पाउडर 2 चम्मच। फिर यहीं पे डालेंगे हम कश्मीरी रेड चिली पाउडर 1 चम्मच, ये कलर के लिए है फ्रेंड्स। और यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा हम बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता लेंगे 2 बड़े चम्मच। और फिर यहीं पे लेंगे हम 3 से 4 बड़े चम्मच सरसों का तेल, कच्ची सरसों का तेल यूज करेंगे। जब हम भाप वाली इलिस फ़िश बनाते हैं ना फ्रेंड, तो उसमें सरसों का ये कच्चा तेल बहुत ही अच्छा एरोमा देता है, बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। और याद रखिए, जब भी आप ये भाप वाली इलिस फ़िश बनाइए या hilsa fish बनाइए तो इसमें हम येलो सरसों का दाना ही यूज करेंगे और दूसरा नहीं, क्योंकि दूसरा जो होता है ना काले वाले, तो वो थोड़ा सा कड़वा होता है। ये सरसों जो होती है ना येलो वाली, ये ये कड़वा नहीं लगता है, इसमें कड़वापन नहीं होता है और इससे टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है फ़िश का। और देखिए हम अच्छे से इसको मिला लिए हैं, अच्छे से अच्छे से मसालों को हम लपेट लिए हैं फ़िश के ऊपर। फिर यहाँ पे डाल रहे हैं चारों तरफ 4 से 6 हाफ कटी हुई, बीच से कटी हुई हरी मिर्ची। ये बहुत ही टेस्टी लगती है जब ये पक जाती है ना भाप में ये हरी मिर्ची। इसमें फिर मैंने धनिया डाला है थोड़ा सा और कच्चा तेल डाला है 2 बड़े चम्मच। अब इसे ढक देंगे, इस टिफ़िन में ढक्कन लगा देंगे इसका। और यहाँ पे देखिए मैंने एक कढ़ाई में पानी ले लिया है 4 से 5 कप, और इसको पूरा अच्छे से उसको हाफ डुबा देंगे टिफ़िन को। और इसे ना मीडियम फ्लेम पर 30 मिनट तक इसे पकाएंगे। और देखिए ये थोड़ा ठंडा हो गया तो मैं इसे उतार ली हूँ।
फ्रेंड्स, इसको आप कुकर में भी बना सकते हैं, थोड़ा सा पानी डाल करके और टिफ़िन को ऐसे ही बंद करके उसमें एक से दो सीटी लगा सकते हैं। लेकिन मैंने यहाँ पे बॉईल करके बनाया है कढ़ाई में। और देखिए कितनी ही टेस्टी यमी हमारी इलिस फ़िश भाप वाली बनके तैयार है। फ्रेंड्स, आप अगर फ़िश खाने के शौकीन हैं तो आप अपनी डाइट में इलिस फ़िश या हिल्सा फ़िश ज़रूर शामिल करें डाइट में, क्योंकि इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड बहुत ही अधिक मात्रा में पाया जाता है और ये हमारे दिल के लिए भी बहुत ही स्वस्थ होती है ये फ़िश, फ़ायदेमंद होता है ये खाना। तो फ्रेंड्स, मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय बाय, शुक्रिया।